नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र कुमार, the unique classes के इस यूट्यूब चैनल पे आप लोग का स्वागत है। पिछले कुछ दिनों से हम लोग झारखंड के नदी के बारे में डिटेल जानकारी प्राप्त कर रहे हैं, जिसमें से हम लोग 26 नदी से रिलेटेड जानकारी प्राप्त कर चुके हैं। आज हम लोग सत्ताईसवां नदी के रूप में खरकई नदी, अट्ठाईसवां नदी के रूप में दक्षिण कारो नदी, उनतीसवां नदी के रूप में कइना नदी और तीसवां नदी के रूप में बेतरणी नदी के बारे में चर्चा करेंगे। नदी से रिलेटेड आपको एक या दो वीडियो और दिए जाएंगे, जैसा कि पूछा कैसे प्रश्न जाता है, और दो चार नदी के बारे में और हम आपको जानकारी देंगे ताकि आपका नदी से रिलेटेड पूरी जानकारी हम आप तक पहुंचा सकें। चलिए आज हम लोग सत्ताईसवां नदी के रूप में खरकई नदी के बारे में पढ़ेंगे। आप अगर नोट्स बनाना चाहें तो इस सारी चीज़ों को लिख सकते हैं, आप समझना चाहें तो मैप पे ध्यान दीजिएगा। खरकई नदी, खरकई नदी का उद्गम क्षेत्र, उद्गम क्षेत्र जैसा कि हम कई बार बता चुके हैं कि जो नदी जहां से निकलती है उसी को उस नदी का उद्गम क्षेत्र कहते हैं या उद्गम स्थल कहते हैं। तो यहाँ पूछ रहा है खरकई नदी का उद्गम जो स्थल है वो उड़ीसा है। उड़ीसा स्टेट पूछे तो उड़ीसा, और उड़ीसा का एक एक खास जगह पूछे तो मयूरभंज। देखिए ये हम इंडिकेट करने की कोशिश किए हैं, ये आपकी खरकई नदी है, रेड लाइन जो आपकी जा रही है ये खरकई नदी है और ये निकलती है उड़ीसा के मयूरभंज से निकलती है। देखिए आपका झारखंड का जो अंतिम बॉर्डर है वो ये आपका पश्चिमी सिंहभूम है, ये पूर्वी सिंहभूम है, इसके बाद आपके झारखंड के दक्षिण में उड़ीसा स्थित है। तो ये नदी निकल यहाँ से रही, मतलब उड़ीसा से निकल रही होगी, है ना। तो ये उड़ीसा से निकलती है, उड़ीसा की खास जगह पूछा जाए तो ये मयूरभंज से निकलती है और ये इधर जाती है और ये सरायकेला खरसावां को स्पर्श करके पूर्वी सिंहभूम में स्वर्ण रेखा नदी से मिल जाती है। मतलब ये हुआ कि ये स्वर्ण रेखा नदी से जाकर के मिल गई, मतलब कि स्वर्ण रेखा नदी इसकी मुहाना है और उद्गम क्षेत्र इसका उड़ीसा का मयूरभंज है। तो उद्गम क्षेत्र हुआ उड़ीसा का मयूरभंज और मुहाना हुआ स्वर्ण रेखा नदी। जो नदी का अंतिम छोर जहां होता है उसी को हम लोग मुहाना कहते हैं। और आपको पता है अभी कि खरकई नदी स्वर्ण रेखा नदी में जाकर के मिली है। देखिए ये आपकी स्वर्ण रेखा नदी आ रही है, देखिए ये आपकी ये, ये स्वर्ण रेखा नदी रांची के नगड़ी प्रखंड से निकलते हुए आपकी ये स्वर्ण रेखा नदी आ जाती है और ये स्वर्ण रेखा नदी पूर्वी सिंहभूम से बाहर निकल जाती है और ये सीधा बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इसी के बीच में आपका खरकई नदी पूर्वी सिंहभूम में मिल जाती है। हम लोग ये भी कह सकते हैं कि कि आपका स्वर्ण रेखा नदी की सहायक नदी खरकई नदी है। चीजों को आप लोग समझिएगा, पहले वाली वीडियो को देखे होंगे तो आप लोग चीजों को यहाँ समझ रहे होंगे। सहायक नदी संजय नदी है, खरकई नदी की सहायक नदी संजय नदी है। हम उनका मैप नहीं बनाए हैं, क्योंकि ये आपके संजय नदी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ खरकई नदी है। खरकई नदी इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए हो जाता है क्योंकि ये जमशेदपुर इसी नदी तट पे स्थित है। कई कई बुक में आपको ये भी लिखा लिखाई देगा, दिखाई देगा कि सुवर्ण रेखा नदी और आपके खरकई नदी के संगम पे जमशेदपुर स्थित है। सही बात है, तो कह सकते हैं कि खरकई नदी के तट पे भी स्थित है और आपकी स्वर्ण रेखा नदी तट पे भी स्थित है, तो इसका इसलिए और महत्व बढ़ जाता है। इसका मुहाना स्वर्ण रेखा नदी है, बता दिए। लोहनगरी इसी तट पर स्थित है। लोहनगरी बोला जाए तो जमशेदपुर इसी नदी तट पे स्थित है, जमशेदपुर है ना। यह नदी झारखंड उड़ीसा को अलग करती है, यह नदी झारखंड और उड़ीसा को अलग करती है, सही। ये बॉर्डर के रूप में ही काम कर रही है। देखिए इस नदी पर ईचा के निकट, इस नदी पर ईचा के निकट मतलब ईचा नामक स्थान पर एक जलाशय बनाया गया है और ईचा नामक स्थान पे एक जलाशय बनाया गया है, वो जलाशय खरकई खरकई नदी तट पे बनाया गया है, इसलिए उस ज, उस बांध का नाम, उस जलाशय का नाम खरकई जलाशय रख दिया गया है। देखिए इस नदी पे ईचा के निकट खरकई जलाशय का निर्माण किया गया है। खरकई जलाशय का निर्माण किया गया है। खरकई जलाशय इसका नाम इसलिए रखा गया क्योंकि ये खरकई नदी पे बनाया गया है। अब हम लोग दक्षिणी कारो नदी के बारे में चर्चा करेंगे। दक्षिणी कारो नदी उड़ीसा से निकलती है। देखिए उड़ीसा से दक्षिणी कारो नदी निकल रही है और निकल रही है और ये यहाँ जा करके दक्षिणी कोयल नदी में मिल जा रही है। इसका मतलब ये हुआ कि दक्षिणी कारो नदी का उद्गम क्षेत्र उड़ीसा हुआ और इसका मुहाना दक्षिणी कोयल नदी हुआ। ठीक है, इसी के बीच में एक नदी मिल जाती है जिसे हम लोग कायना नदी कहते हैं। कायना नदी दक्षिणी कारो नदी की सहायक नदी बन जाती है। तो इसकी सहायक नदी पूछा जाए तो कायना नदी, इसके मुहाना पूछा जाए तो दक्षिणी कोयल नदी, इसका उद्गम क्षेत्र पूछा जाए तो उड़ीसा में है। ठीक है, इसका उद्गम क्षेत्र उड़ीसा है। पूछा जाए कि इसका अपवाह क्षेत्र कौन सा है तो झारखंड के सिर्फ ये पश्चिमी जिला, पश्चिमी सिंहभूम जिला को स्पर्श करती है, मतलब इसका अपवाह क्षेत्र पश्चिमी सिंहभूम है। देखिए इसका उद्गम क्षेत्र उड़ीसा, इसका सहायक नदी कायना नदी जो यहाँ से निकलती है पश्चिमी सिंहभूम के में एक सारंडा जंगल है, सारंडा जंगल के दक्षिणी पूर्व से निकलती है ये नदी, और ये नदी कायना नदी निकल करके दक्षिणी कोयल कारो नदी की सहायक नदी बनती है, मतलब कायना नदी की सहायक नदी है। अपवाह क्षेत्र पश्चिमी सिंहभूम, सिर्फ ये सिर्फ ये पश्चिमी सिंहभूम को स्पर्श करते हुए दक्षिण कोयल नदी से मिलती है। मुहाना दक्षिण कोयल नदी, चीजें हम बता चुके हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जो आपके ये दक्षिण कारो नदी है वो दक्षिण कोयल नदी से मिलने से पहले 100 किलोमीटर की दूरी तय कर लेती है। दक्षिणी कारो नदी दक्षिण कोयल नदी से मिलने से पहले 100 किलोमीटर की दूरी तय कर लेती है। देखिए एक चीज और आप लोग ध्यान दीजिएगा, दक्षिणी कोयल नदी और दक्षिणी कारो नदी जिस जगह पे मिलती है, अर्थात उनके संगम स्थल का एक नाम दिया गया है, उस संगम स्थल को काली कोकिला संगम के नाम से जाना जाता है। यही हम चीज लिखे हैं कि दक्षिण कारो नदी तथा दक्षिण कारो नदी के संगम स्थल को काली कोकिला संगम कहते हैं। ये आपका हो गया, यही तो इन ये दोनों का संगम है, दक्षिणी कोयल नदी और दक्षिणी कारो नदी का संगम ये रहा, और ये जगह को हम लोग कहते हैं काली कोकिल संगम, है ना। उनतीसवां नदी के रूप में कइना नदी। कइना नदी जैसा कि हम आपको बताएं कि ये पश्चिमी सिंहभूम के दक्षिण दस पश्चिमी सिंहभूम से निकलती है और पश्चिमी सिंहभूम में आपका एक सारंडा नामक जंगल है और सारंडा के दक्षिण पूर्व से निकलती है। देखिए ये आपका दक्षिण पूर्व ही तो हुआ, तो यहीं से ये नदी निकलती है, ये नदी यहीं से निकलती है। सारंडा के दक्षिण पूर्व इसका उद्गम क्षेत्र हो गया, इसका मुहाना हो गया दक्षिण कारो नदी। यही चीज हम लिखे हैं कि ये नदी सारंडा के दक्षिण पूर्व से निकलती है और इसका मुहाना जो हुआ वो दक्षिण कारो नदी हुआ। और इस नदी की जो लंबाई है वो 100 किलोमीटर है। कइना नदी की लंबाई पूछा जाए तो 100 किलोमीटर है। देखिए हम लिखे हैं कइना नदी पर हिरनी जलप्रपात बना है। देखिए हिरनी जलप्रपात, जिसमें हम जलप्रपात पढ़ाएंगे आपको, हम बता देंगे कौन नदी पे कौन ऐसे जलप्रपात हैं, कौन कौन मार्ग पे स्थित हैं, कौन नदी पे स्थित हैं, उनकी ऊंचाई क्या है। चलिए हम लोग लास्ट देखते हैं। आज की लास्ट जो है बेतरणी नदी। बेतरणी नदी के बारे में आप लोग सुने होंगे। बेतरणी नदी जो निकलती है वो उड़ीसा से निकलती है। देखिए ये आपका झारखंड का सीमा यहीं तक है, तो बाकी जो इधर पड़ रहा है ये उड़ीसा पड़ रहा है, ठीक है। ये आपका जो पड़ रहा है वो उड़ीसा पड़ रहा है, ये यहाँ से निकल रही है और इस जगह पे मिल जा रही है और इस नदी का नाम है ब्राह्मणी नदी। आप लिखना चाहें तो यहाँ लिख सकते हैं ब्राह्मणी नदी, ब्राह्मणी नदी, ठीक है। ये आपका शंख नदी यहाँ आके जाकर के मिल जा रही है, यहाँ दक्षिणी कोयल नदी मिल जा रही है। दोनों की गहराई समान होने के कारण यहीं से नदी का नाम चेंज कर दिया जाता है और इस नदी जो आगे बहती है वो ब्राह्मणी नदी के नाम से बहती है। तो ये जो नदी बेतरणी नदी जा कर के मिलती है वो अब ब्राह्मणी नदी में जा कर के मिली और जिस जगह पे मिली उसे हम लोग धामरा के नाम से जानते हैं। मतलब ये हुआ कि इसका उद्गम क्षेत्र जो हुआ वो उड़ीसा हुआ, ठीक है, और इसका मुहाना जो हुआ वो ब्राह्मणी नदी हुआ और ये धमार के पास मिलती है। उम्मीद है चीज़ें आपको समझ आई होगी। अगर फिर भी किसी तरह की डॉट या किसी तरह की परेशानी आपके मन में आ जाती है, या तो कोई भी चीज़ समझने में प्रॉब्लम आ जाती है, या कोई भी वर्ड या तो कोई भी आपके शब्द डिफिकल्ट लगते हैं, तो आप बेहिचक नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए।